शुनियाजी की बात सही है जो जनादेश दोजार चोबिस के लोकसभा चुनवा में आया है वो नरेंद्र मोदी जी की व्यक्तिगत हार है यही मोदी अपने दम पर चार सो पार की भाशा कर रहे थे हैं कॉंग्रस को पचास सिटे भी नहीं मिलेगी रावल गांद्य को बोलते थे शहजादे की जितनी उमर है उतनी भी सिटे नहीं मिलेगी लेकिन शहजादे ने आपको हरा दिया है मुदी जी ये बात सही है कि आप जुगाड करके सत्ता पर बैटे हो लिकिन सत्ता में बैटने से बहले आपको जरूर आत्मचिंतन करना चाहिए था लिकिन मुदी जी दूसरे को बोलते हैं आत्मचिंतन करो जिसको आत्मा होता है वो आत्मचिंतन करते हैं ये लोगों को आत्मा नहीं है जिस नुर्ता से रात चला रहे है, सरकार चला रहे है, वो कभी चिंतन नहीं करेंगे। देश को जरूरत है का इसे निता की, जो सब को साथ लेकर चले। देश के हलत बहुत खराब है। इसलिए सोनिया जी ने जो कहा है कि मुदी जी आत्मा चिंतन करो, वो सही है। Panigraga, जी जो को लेकर पहले से कहते है कि ये साना मामला जो ही जैनसी त्वरत बहुत भी लगब्दित पोलिटिकल है, कि मुदीया वर शा जी के जमाने में हमारी जुड़िसएरे भी पोलिटिकल हो गई न आँख कर पॉलिटिकल हो गए, पॉलिटिकल दवा में हमारे जुडिशेरी काम करती है, सेंट्रल एजेंसी के बाद छोड़ दीजे, वो तो उनकी एक गुलाम है, एजेंट है, बीज़िपी के एक्स्टेंडेड ब्रैंच है, ED, CBI, Income Tax, लेकिन अब नहीं उनको, असान नहीं होगा, जिस तरह से लोकसवावें, जो जनादेश आया है, और राहूल गांधी, निता प्रतिपक्ष बने हैं, तो आप इतना आसान नहीं है, मनमानी करना, सरकार बदलने के बाद, विपक्ष के नेतापद पर राहूल गांधी आने के बाद ही, या विपक्ष की ताकत तो आपने देखिए हो, देखने के बाद ही, हिमन सुरेंज जी को बेल मिला है, किस जवाल को बेलेगा, आप देखि पर दो की ताकते बाद ही?